क्राउड एक्टर इखटा नहीं करता क्राउड जो है फिल्म की लोगप्रियता होती है एक्टर की लोगप्रियता होती है उससे क्राउड आता है तो लोगप्रिय होना जो है वो तो कोई जुर्म नहीं है भगदल मच गई एक आदमी की मौत हो गई लोग घायल हो गई अब इस की वो तो एक्टर के हाथ में नहीं है अगर भग्जल मची है तो उस क्राउट को कंट्रोल करना तो एक्टर का काम नहीं है अब अगर यही वज़ा है गिरिफस्तारी की तो ये वज़ा मेरी समझ से बाहर है बहुत सी फिल्मे हिट होती है बहुत क्राउड जमा होता है कई बार पुलिस को माइल्ड लाटी चार्ज भी करना होता है तो इसमें एक्टर कहां से आगया ये बात मेरी समझ में नहीं आ रही है क्योंकि एक्टर का काम जो है वो कैमरा फेस करना है डायलोग बोलना है इसके बाद उसकी डूटी खत्म हो जाती है लेकिन क्राउड को कंट्रोल करना या एड्मिस्टेशन का काम करना जो है वो एक्टर की जिम्मेदारी नहीं है अगर भगदल मची है हिट फिल्में जब लगती है तो बगतल मचती है पबलिक टूट पड़ती है लेकिन उसे भी कंट्रोल किया जाता है उस क्राउट को भी कंट्रोल किया जाता है तो अगर क्राउट कंट्रोल नहीं हुआ है और किसी एक शक्स की मौत हो गई है तो इसका जिम्मेदार जो है वो ताजुब हो रहा है इस बात पे कि इस वज़ा से अगर उनको गिरिफ्तार किया गया है तो लोग प्रिये होना तो कोई जुर्म नहीं है हिट फिल्म में काम करना कोई जुर्म नहीं है क्राउड एक्टर इखटा नहीं करता क्राउड जो है फिल्म की लोक्रियता होती है एक्टर की लोक्रियता होती है उससे क्राउड आता है तो लोक्रिय होना जो है वो तो कोई जुर्म नहीं है ये बात मेरी समझ में नहीं आ रही है कि ऐसा क्यूं हुआ है हाँ अगर इसके अलावा अगर कोई और वज़ा है तो उसके बारे में मैं नहीं कह सकता बहराल अगर अरेस्ट किया है तो उसकी चानबीन होनी चाहिए अरेज़ भी क्यों किया है किस वज़ा से किया है उसकी कोई एक ठोस वज़ा होनी चाहिए और अगर यही वज़ा है कि स्टेंपीड हो गई भगदल मच गई एक इनसान की जान चली गई तो इसमें एक्टर जो है वो वो पिक्चर में कहीं नहीं आ रहा है तो ये बात मेरी समझ से बाहर है कैसा क्यूं किया गया लेकिन मैंने वीडियो देखे हैं कि ठेटर में पटाखे फोड़े जा रहे हैं आतिश बादी हो रही है आग लग रही है लोग बिलकुल पागल से हो रहे हैं इस फिल्म को देखकर पहली बात तो ये है कि जो ठेटर का एड्मिस्ट्रिशन है वो पटाखे कैसे अलाओ करता है ठेटर में अब इसे रुपना तो एक्टर का काम नहीं है मैंने देखा एक जगा पटाखे फूट रहे थे रॉकेट छोड़े जा रहे थे आग लग सकती थी स्टेंपीड हो सकती थी लोगों की खुदा न करे मौत हो सकती थी ऐसा नहीं हुआ लेकिन ऐसा हुआ है कि ठेटर में पटाखे छोड़े गए तो ये दिम्मेदारी जो है ये एक्टर की नहीं है पटाखे ये जो आग जनी की वारदाते होती है इसमें एक्टर तो कहीं आता ही नहीं पिक्चर में तो अगर एक्टर इतना पॉपुलर है इतना लोग प्रिये है कि लोग उसकी फिल्म देखने जाते हैं और सीन्स पे वो पटाखे छोड़ते हैं थेटर के अंदर रॉकेट्स छोड़ते है तो ये जिम्मेदारी जो है ये थेटर की सिक्यूरिटी की जिम्मेदारी है ये ये एक्टर की जिम्मेदारी नहीं है तो अब एक जगा एक फैन की मौत हो गई भगदर की वज़ा से और कई थेटरों में जो है सीन्स पे पटाखे फोड़े जाते हैं आतिश बादी छोड़ी जाती है रॉकेट्स छोड़े जाते हैं जो हम दिवाली पे छोड़ते हैं तो ये काम जो है ये ये थेटर वालों का है ये काम सिकुरिटी का है ये काम जो है यह फाइरवर्ग्स जड़ाए जा रहे थे थेटर में तो लोग भाग रहे थे डर के मारे थेटर से आग लग सकती थी एक्सिडेंट हो सकता था स्टेंपीड हो सकती थी और खुदा ना करे लोगों की मौत सकती थी अब इसका दिमेदार कौन है इसका दिमेदार एक्टर यकीन नहीं है और ये जो है ये काम जो है ये प्रशासन का है ये अड्मिन्स्टेशन का है ये सिक्यूरिटी का है और ये खानू का है एक्टर कहीं भी इस हाथ से में एक्टर कहीं भी पीचर में नहीं आता